Welcome to study channel. मेरा नाम है मोहम्मद Qaiser. C M योगी इस समय नौकरियों को लेकर लगातार बयान दे रहे हैं। कल मैंने आपको वीडियो भी दिखाया था, आप जाकर चैनल पर देख सकते हैं। और न्यूज़पेपर में अपडेट आपके लिए आई है, एक लाख से अधिक नौकरियां इंतज़ार कर रही हैं। तो नए आयोग से साठ हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती होनी है। यूपी शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन हो चुका है, अध्यक्ष महोदया भी आ गई हैं। सीएम योगी ने ऐलान किया है कि साठ हज़ार पदों पर नए आयोग से शिक्षक भर्तियां होंगी। बेसिक, माध्यमिक, उच्चतर, तकनीकी, व्यावसायिक, मेडिकल स्तर की जो शिक्षक भर्तियां हैं वो अब नए आयोग से होनी है और टोटल साठ हज़ार पदों का यहां पर ऐलान हुआ है। साथ ही साथ यूपी ट्रिपल एस सी से चालीस हज़ार नियुक्तियाँ देने का तैयारी है और इसके अलावा सीएम ने भी ऐलान किया कि चालीस से पैंतालीस हज़ार और पदों पर पुलिस की भर्ती होगी। फिलहाल साठ हज़ार पदों पर परीक्षा हुई यूपी पुलिस की, अभी चालीस से पैंतालीस हज़ार और भर्ती होगी। टोटल एक लाख पदों पर यूपी में कांस्टेबल की भर्ती की जानी है। तो सीएम योगी कहीं ना कहीं अब ये बात समझ रहे हैं कि रोज़गार पर बात करनी होगी, रोज़गार देना होगा, नहीं तो आगे चलकर समस्याएं बढ़ जाएंगी सरकार के लिए। हालांकि सिपाही की साठ हज़ार पदों पर भर्ती आई, जिससे काफ़ी युवाओं में उत्साह है। परीक्षा हो चुका है, रिजल्ट का इंतज़ार है। चालीस हज़ार पदों पर भर्ती होगी, तो जिनका भी चयन इस बार नहीं हो पाता है, आप लगातार पढ़ाई करते रहिएगा, बीच में पढ़ाई बिल्कुल भी ना छोड़ें। लेकिन इसी बीच शिक्षा सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति के बाद लगातार अब नई भर्तियों को लेकर सरकार तैयारी कर रही है। खबर है कि बहुत ही जल्द नए आयोग में एग्जाम कंट्रोलर और उप सचिव के पद पर भी नियुक्ति होगी। उसके बाद आयोग की कार्रवाई काफ़ी तेज होगी। एग्जाम कैलेंडर एक जारी होना है इस मंथ के एंड तक, नहीं तो अगले महीने एग्जाम कैलेंडर आपका आ जाएगा, जिसमें सबसे पहले तो बताया जाएगा कि लंबित परीक्षाएं कब होंगी, दो हज़ार बाईस के असिस्टेंट प्रोफेसर कब तक होगी, दो हज़ार बाईस की टी जी टी पी जी टी कब तक होगी। इन दोनों परीक्षाओं को कराने के बाद फिर नए आयोग से कुछ महत्वपूर्ण विज्ञापन देखने को मिलेंगे, जिसमें T G T P G T, assistant professor और प्राथमिक को लेकर भी सरकार विचार कर रही है। कुल साठ हज़ार पदों का ऐलान तो हुआ, लेकिन यहाँ पर अलग अलग पदवार नहीं बताया गया किस वर्ग के कितने पदों पर शिक्षक भर्तियाँ होनी है, तो इसके लिए थोड़ा इंतजार करना होगा। लेकिन पॉजिटिव खबर है कि साठ हज़ार पदों पर सरकार ने ऐलान किया है, शिक्षक भर्ती नए आयोग से देखने को मिलेगी। अगले साल ही नई भर्तियाँ आ सकेंगी, क्योंकि इस साल दो हज़ार बाईस की assistant professor T G T P G T हो जाए, यही बहुत बड़ी बात होगी। तो लंबित परीक्षाएं इस साल कंप्लीट हो जाएंगी, अगले साल नई भर्तियां नए आयोग से देखने को मिलेंगी। इसी बीच आज अभ्यर्थी यूपी शिक्षा सेवा चयन आयोग पर पहुंच रहे हैं। बहुत सारे अभ्यर्थी आज धरना प्रदर्शन के लिए यहां पर पहुंचेंगे। शांतिपूर्ण धरना प्रदर्शन होगा। मांग यही है कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जल्द से जल्द जारी किया जाए। आज पाँच सितंबर शिक्षक दिवस है, आप सभी लोगों को शिक्षक दिवस की बहुत बहुत बधाई। लेकिन आज अभ्यर्थी अपना शिक्षक दिवस यूपी शिक्षा सेवा चयन आयोग पर ही मनाएंगे।
अभ्यर्थियों की मांग है कि जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ की बची हुई सीटें हैं, जिस पर हाईकोर्ट ने फैसला दिया कि सत्ताईस हज़ार सात सौ तेरह पदों पर विज्ञापन जारी किया जाए, तो ये तो पद हैं जो सरकार को आदेश दिया है हाईकोर्ट ने, इन पदों पर विज्ञापन जारी हो। साथ ही साथ इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पदों का जो हलफनामा सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में दिया था उनहत्तर हज़ार की सुनवाई के दौरान, इन दोनों पदों को जोड़कर नया विज्ञापन जल्द से जल्द जारी हो और इसको लेकर आज महाधरना होना है, तो आप भी इसमें जरूर शामिल होइए यदि आप चाहते हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती जल्द से जल्द आए। चूँकि इस समय सरकार रोजगार को लेकर काम कर रही है, बात कर रही है, आयोग में अध्यक्ष साहिबा भी आ गई, तो अब धरना का जो असर है वो व्यापक देखने को मिलेगा। यही कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट थी आप सभी लोगों के लिए। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.